तो आएए बच्चों, आज करते हैं उनकी सफाई, जिन्हें साफ करने में हम घबराते रहते हैं. परिशानी होती है उसे साफ करने में, आज देखते हैं इसे कैसे साफ करेंगे मिंटों में. और बिचलो, कैसे हैं आप सब? आज सीखते हैं कुछ नई सी ट्रिक. किचिन की हर चीज को हम साफ सुथरे तरीके से रखते हैं, लेकिन कभी-कभी माइक्रोवेव हुआ, ओटीजी हुआ, या कोई ऐसी चीज हुई, उसे साफ करने में हम घबराते हैं, सोचते हैं, साफ करने में बहुत मेहनत लगेगी. यहां मैं आपको वो बात बताती हूँ, कि अक्सर घर में आज कल किचिन में माइक्रोवेव हैं. माइक्रोवेव को साफ करना थोड़ा एजी होता है, क्योंकि उसके अंदर जो भी रौड्स होती हैं, जो गरम होती हैं, वो इन बिल्ड होती हैं, तो उसे खराब होने में दगता है कि हम उसे साफ करेंगे फिर उसकी रॉट्स खराब हो जाएगी फिर क्या होगा आज मैं आपको एक सरल तरीका बताती हूं और एक सरल सेलूशन बताती हूं जिससे आप उसे मिन्टों में साफ कर देंगे गंदे से गंदा अवन अगर आपका खराब हो गया तो इस तरीके से आप साफ कर पाएंगे तो यहां देखिए मैंने अवन को नीचे निकाल दिया है उसके सारी जो असेसरी होती है ट्रे और जो जाली वगर वो मैं सब निकाल के आपको दिखा रही हूँ उसकी हालत बहुत ही बुरी हो रही है यह देखिए कई टाइम से मैं भी इसे लापरवाई से देख रही थी साफ नहीं कर रही थी आज मैंने सोचा इसे साफ ही किया जाए अब नीचे जो एक ब्लैक ट्रे है इसके नीचे भी एक रॉड है यह देख लीजे इस रॉड को खराब नहीं होना चाहिए अगर यह रॉड खराब हो जाती है तो हमारा अवन काम करना बंद कर देगा एक रॉड उपर होती है एक रॉड नीचे होती है तो अब उन्हें खराब किये बिना हम इन्हें साफ करेंगे तो नीचे की जो ट्रे है उसे तो हम वैसे ही लगा लेते हैं और साइड में जो एक फैन होता है वहाँ भी बहुत गंदगी हो जाती है ऐसे में हमें इसे साफ करना बहुत बड़ा टास्क है चलिए अब हम इसे साफ तो करेंगे कैसे करेंगे वो देख लेते हैं यहाँ मैं आपको बता रही हूँ पेंट वाले की दुकानों पे आपको जो मिल जाएगा यह है तारपीन का पेर इससे साफ करना बिल्कुल खेलने वाली बार इससे मैं एक कटोरी में निकाल लेती हूँ मैंने अभी थोड़े दिन पहले घर में पेंट कराया था तो मेरे पास अल्रेडी था यह यहाँ मैंने लिया एक स्पंज का टुकड़ा उससे थोड़ा सा इसमें डिप कर दिया है हाथों में मैंने गलब्स पैन लिये अब धीरे धीरे आपको ऐसे लगाना है जैसे नीचे टपके नहीं पानी की तरह है और हमारा वो नीचे खराब बिना रोट्स बिना खराब हुए हमारा अवन जो है साफ करना है स्कॉच ब्रश ले सकते हैं उससे आप धीरे धीरे से रब करते जाएए आप देखेंगे बिल्कुल बहुती जल्दी जल्दी ये साफ होता चला जाएगा काफी हद तक आप देख रहे हैं लाइट होता जा रहा है एक बार दो बार कईयों बार इसे लगाना पड़ेगा और धीरे धीरे हमें रब करना है हमें ये सारा काम बड़ी हुशारी से करना है जिससे नीचे रोड जो है उस पे कोई भी पानी या ये ओईल ना जाए इस चीज का खास ध्यान रखना है यहां देखिए कितने अच्छे से वो क्लीन हो गया है ऐसा लग रहा है कि जैसे हमने अभी अभी नया खरीदा है सामने देख रहे हैं आप बहुत ज़्यादा बड़ी अकलीन हो गया अब बाहर का पोर्शन जो होता है नौब होती है नीचे का पोर्शन होता है हर तरफ आपको धीरे धीरे साफ करना है जहाँ आपको लग रहा है की बहुत ज़्यादा दागें वा स्टील का आप जो स्कुरबर होता है उससे साफ कर सकते हैं कहीं आपको स्कौच ब्रेश से साफ हो जाएगा और कहीं आपका स्पॉंज से ही साफ हो जाएगा इस तरीके से दो-तीन चीज़ें जो हमारे घर में होती हैं, हम बर्तन साफ करने के लिए यूज करते हैं, उन चीज़ों से ही आपका ये साफ हो जाएगा, इसका बैक साइड भी मैं सफाई करके आपको दिखा रही हूँ, बस एक बात का आपको ध्यान रखना होगा, जो भी इ यूज कर रहे हो, उससे अब आपको बर्तन साफ नहीं करने हैं, क्योंकि इसमें एक स्मेल आजाती है, जिससे आप बर्तनों को नुकसान नहीं पहुचा सकते हैं, ये फैन की जगह भी धीरे-धीरे आपको रब करते हुए साफ करते जाना हैं, आप किसी भी डिटरजन को थ धीरे-धीरे टूथ प्रश लीजे या एरबर्ट लीजे, उससे भी आप साफ कर सकते हैं, ये स्क्रबर जो है यूज किया हुआ है, तो यूज होने के बाद ये काफी सॉफ्ट हो जाता है, नया जब हम स्क्रबर यूज करते हैं, तो वो काफी शाप होता है, तो आप भी कि यूज किये हुए स्क्रबर से साफ करें, ये देखिए मैं एरबर्ट्स ले रही हूं जिससे इसकी सफाई हो रही है, अवन में हम काफी सारी चीजें बनाते हैं, बहुत सारी बेकिंग करते हैं, कुकिंग करते हैं, पीजा बनाते हैं, तो उससे जो ओईल होता है, बटर होता ह शारे जो छीटे उड़ते ना तो गहरे दाग लग जाते हैं, जो जिनने साफ करना बहुत ज़्यादा टफ था, तो ये देखिए कितना असानी से मैंने साफ करके आपको दिखा दिया है, आपका भी जब कभी मन करें, और आपको भी लगे कि जो पुराना सा अवन है, उसे के से आप कर सकते हैं और बहुत जादा मेहनत करने की जरूत नहीं है बड़ा ही असानी से हो जाएगा लास्ट में एक टौविल को या नैपकिन को पानी में डिप करके और साधे पानी से आप निचोड के से साफ कर लीजे जिस से क्या होगा इसमें स्मेल भी चली जाएगी और स्मेल लास्ट में बिलकुल न बचे उसके लिए भी मैंने आखर में एक तरीका बताया है वो भी आप फॉलो जरूर कीजीए आप इसकी चमक देखके बिलकुल नहीं लगेगा कि ये कितने साल पुराना है काफी साल पुराना है और बिलकुल नए जैसा हो गया है ये सारी ज नेपकन लिया और नीचे वाला ट्रे भी निकाल दिया है और निकालने के बाद सूखे कपड़े से नीचे भी जो रौड है उसके आसपास मैंने सफाई कर दिया है। से भी एक बार फाइनल टच इसमें साफ कर दीजे आगे जो मिरर होता है वो भी बिल्कुल चमकना चाहिए अब आपको पता चल गया यह तारपीन के तेल से साफ हो जाता है तो अब आपने अवन को इस तरीके से गंदा बिल्कुल नहीं करेंगे थोड़े थोड़े दिनों में बस हलके जो दाग होते हैं उन्हें आप साफ कर देंगे तो आपको ज़्यादा मैनत नहीं करने पड़ेगे इसकी जो जाली है ट्रे है उसे भी इसी तरीके से आप साफ कर लीजे अब मैंने जगा पर लगा दिया है अवन को जहां मैं रखती हूँ जाली भी साफ हो गई है अवन भी चमक गया है अब इसमें कोई भी काम करने से पहले हमें क्या ऐसा करना चाहिए जैसे इसमें बिल्कुल भी कोई स्मेल न रहें अब दो तीन घंटे तो पहले आपको ओन ही नहीं करना है जब दो तीन घंटे बाद आपको क्या करना है एक नीबू काट लीजे उसके खुश्भू इसके अंदर फैला देगा जो स्मेल है वो नेबू के अंदर चली जाएगी तो आपका अवन नीट एंड क्लीन हो जाएगा इसमें कोई भी ऐसा फ्लेवर नहीं होगा जो आपके खाने को खराब करें तो देखाना बच्चों मिंटों में हो गया अपना आवन बिलकुल नहीं जैसा वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर कीजे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजे इस चैनल को सब्सक्राइब करने में कोई कंजोसी नहीं